हेलो फ्रेंड्स मैं स्वाधी जेटली आज अपनी नई रेस्पी के साथ आई हूँ अक्सर हम बाजार से मियोनीज खरीद कर लाते हैं क्यों ना आज हम घर पर ही फ्रेश मियोनीज बनाएं तो पहले हम जार लेंगे जार में हम आधा कप चिल्ड मिल्क डालेंगे जो फुल फैट क्रीम वाला मिल्क है इसमें हम फुल फैट मिल्क का यूज करेंगे और आधा चम्मच हमने इसमें नमक डाला एक चम्मच हमने चीनी डाली इसे हम सबसे पहले विसकर से हिलाएंगे उसके बाद एक कप हमने ओली ओयल का लिया है आप ओली ओयल ही यूज करें अगर नहीं यूज करती है तो आप रिफाइन ना यूज करकर बनसपती घी यूज करेंगे इसमें थोड़ा थोड़ा करकर डालेंगे और मिक्स करते जाएंगे औली वैल एक बार में नहीं डालना है इसे बड़ाबर हमने विस्कर से मिलाते जाना है ये चम्मच हमने वाइट पिने कर लेना है उसे भी इसमें डाल दिया हमने और बड़ाबर विस्कर से मिक्स करेंगे जब सब चीजे मिक्स हो चुकी विस्कर से तब हमने इसके मिक्सी के ग्राइंडर चार में डाला और इसे रुक रुक कर चलाया है यह इस तरह थिक हो रही है अभी और होगी फिर हम इसे चलाएंगे और ओली वाइल डालेंगे आप देख सकती है यह थिक होने लग गई है यह थिक हो चुकी अब हम इसे फ्रेस में रखतेंगे आपकी मियोनीज पूरी तरह बन कर तयार है देखा मियोनीज कितनी जल्दी बन कर तयार हुई और यह बहुत ही टेस्टी और फ्रेश मियोनीज बन कर रेडि होती है आप किसी अगर आपको मेरी रेस्पी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें अगर आप मेरी चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूले अ अ